आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमें सवाल दिया है कि निम्नलिखित पदों की व्याख्या कीजिए। प्रतिबल, विकृति, प्रत्यास्था की सीमा, हुक का नियम। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हमारा प्रतिबल की परिभाषा क्या होती है। ठीक है, प्रतिबल जिसे इंग्लिश में स्ट्रेस कहा जाता है। ठीक है, प्रतिबल या इसे स्ट्रेस भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसको समझने के लिए मान लेते हैं मैं एक कोई वस्तु ले ले रहा हूँ। ठीक है, कोई वस्तु है, अगर हम किसी वस्तु पर बाह्य बल लगाएँ, ठीक है, अगर बाह्य बल लगा के इसके आकार और आकृति में परिवर्तन करने की कोशिश करें तो क्या होता है कि इस वस्तु में अंदर से अंदर जो है आंतरिक प्रतिक्रिया बल उत्पन्न हो जाता है। इस, इस बल के बराबर, मान लीजिए बल एफ था, ठीक है, इस बल के बराबर तथा विपरीत दिशा में आंतरिक प्रतिक्रिया बल उसकी हर काट पे लगने लगता है। जहां पे बल लग रहा है उसकी हर काट पे अंदर अंदर ही प्रतिक्रिया बल लगने लगता है। ठीक है, जो कि क्या करता है इस वस्तु को, क्योंकि हम इसको दबाएंगे, मान लो बल लगा के इसको इसका आकार में परिवर्तन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये जो बल है आंतरिक जो उत्पन्न हो रहा है ये क्या कोशिश करता है, इसको अपनी पुरानी अवस्था में लाने की कोशिश करता है, जो आंतरिक प्रतिक्रिया बल है, जिसे आप आर भी लिख सकते हैं। ठीक है, रिएक्शन। ठीक है, आंतरिक प्रतिक्रिया बल अंदर अंदर उत्पन्न होते हैं जो वस्तु को अपनी प्रारंभिक अवस्था में लाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो ये जो हमारा होता है आंतरिक प्रतिक्रिया बल एकांक क्षेत्रफल पर लगे लगने वाले आंतरिक प्रतिक्रिया बल के अनुपात को ही हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिबल बोला जाता है, या प्रत्यानयन बल भी आप लोग बोल सकते हैं, क्योंकि ये इसको वापस अपनी अवस्था में लाने की कोशिश करता है। तो आप लिख सकते हैं कि साम्यावस्था में हमारा आंतरिक प्रतिक्रिया बल, ठीक है, आंतरिक प्रतिक्रिया बल, ठीक है, प्रतिक्रिया बल, ठीक है, बल तथा क्षेत्रफल, ठीक है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल के अनुपात को ही हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिबल। ठीक है, इसे प्रतिबल बोला जाता है। ठीक, प्रतिबल एफ, जिसको हम लोग जनरली सिग्मा से या उससे दिखाते हैं। सिग्मा बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से, एफ बटा ए। ठीक, आंतरिक प्रतिक्रिया बल क्योंकि बराबर तथा विपरीत दिशा में है तो मैंने एफ ही लिख दिया है, तो यहाँ से इसका मात्रक चाहें तो आप लिख सकते हैं क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, हमारा जो प्रतिबल होता है इस बात पे निर्भर करता है कि जो वस्तु पर बल किस प्रकार लगाया जाता है। अभी तो मैंने एक प्रकार से लगाया, ठीक है, ये जो बल है इसे अनुदैर्घ्य प्रतिबल कहते हैं, क्योंकि हमने अनुदैर्घ्य दिशा में लगाया है, यानी लॉन्गिट्यूडनल दिशा में लगाया है। तो इस प्रकार से हमारा जो प्रतिबल है वो तीन प्रकार का होता है। सबसे पहले होता है हमारा अनुदैर्घ्य प्रतिबल। ठीक है, जब आप बल की दिशा जो है अनुदैर्घ्य दिशा में लगाएं, जैसे मैंने इसमें लगाया है, ठीक है, अनुदैर्घ्य प्रतिबल हो गया। दूसरा आपका होता है हमारा अभिलंब प्रतिबल, ठीक है, अभिलंब प्रतिबल होता है। अगर हम लोग बल क्या लगाएँ, अभिलंब दिशा में, नॉर्मल दिशा में लगाएँ, ठीक है, अभिलंब प्रतिबल हो गया। और तीसरा होता है आपका स्पर्श रेखी प्रतिबल, ठीक है, यानी टेंजेंशियल, अगर आप टेंजेंशियल जो है बल लगाएँ उसमें, ठीक है, ये होता है स्पर्श रेखीय प्रतिबल, ठीक है। ये तीन प्रकार के प्रतिबल होते हैं इस वस्तु पर कि बल किस प्रकार लगाया जाता है, ठीक है। ये आपकी प्रतिबल की परिभाषा हो जाएगी, जहां पे ये है आंतरिक प्रतिक्रिया बल बटे अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के अनुपात को हम लोग प्रतिबल बोलते हैं। अगला हमारा है विकृति, ठीक है, विकृति जिसे स्ट्रेन इंग्लिश में बोला जाता है, स्ट्रेन, ठीक है, विकृति, ठीक है। तो अगर आप किसी पे बल लगाते हैं, किसी वस्तु पर जब बाह्य बल लगाते हैं, जैसे ऊपर ही वस्तु मैंने ले लिया था, उस पर बाह्य बल लगाते हैं तो क्या होता है, उसकी आकृति और आकार में परिवर्तन होता है। और जो, जो आपने पढ़ा है कि इसकी वजह से आंतरिक प्रतिक्रिया बल उत्पन्न होता है, जो उसको अपनी प्रारंभिक अवस्था में लाने की कोशिश करता है, ठीक है। तो हम जब वस्तु की इस अवस्था को क्या कहते हैं, विकृति, जब उसमें परिवर्तन होता है, यानी उसके आयतन में परिवर्तन हो सकता है, लंबाई में, क्षेत्रफल में, किसी चीज में परिवर्तन हो सकता है, ठीक है, एक तरह से उसके आकार में परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। तो वस्तु के एकांक आकार में होने वाले भिन्नात्मक परिवर्तन को हम लोग क्या कहते हैं, विकृत कहा जाता है, ठीक है, ठीक है। तो एकांक आकार में होने वाले परिवर्तन को, भिन्नात्मक परिवर्तन को विकृत कहते हैं, ठीक है। इसको अगर अब आप परिभाषा के रूप में, मतलब मैथ के रूप में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं आप डेल्टा एल बटा एल, ठीक है। ये हमारा होता है लंबाई में चेंज बटे प्रारंभिक लंबाई, तो यहाँ से इसका लंबाई बटे लंबाई मतलब इसकी कोई बीमा और कोई मात्रक नहीं होता क्योंकि दोनों कट जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से केवल यही सूत्र हमारा नहीं होता विकृत का, ठीक है, ये तो एक जनरल फॉर्म है। इसे हम लोग, ये जो मैंने लिखा है इसे हम लोग कहते हैं अनुदैर्घ्य विकृत। जिस प्रकार हमारा ये तीन प्रकार का होता है प्रतिबल, उसी प्रकार का अगर हमारा अनुदैर्घ्य प्रतिबल होगा तो हमें अनुदैर्घ्य विकृति मिलेगी, ठीक है। इसी प्रकार ये भी तीन टाइप का होता है। अगर प्रतिबल अनुदैर्घ्य होगा तो अनुदैर्घ्य विकृति मिलेगी, अगर हमारा अभिलंब प्रतिबल होगा तो हमें आयतनात्मक विकृति या आयतन विकृति बोलते हैं उसे, ठीक है, क्योंकि अभिलंब बल लगाने से, अभिलंब प्रतिबल की वजह से हमारा आयतन में परिवर्तन होता है तो उसे आयतन विकृति बोलते हैं, ठीक है। ये आपका बराबर होता है आयतन में परिवर्तन बटे प्रारंभिक आयतन, ठीक है। और दूसरा तीसरा है जब स्पर्श रेखी प्रतिबल होता है तब हमारा जो विकृत होती है उसे अपरूपण विकृति बोलते हैं, ठीक है। ये होता है अपरूपण विकृति, ठीक है, अपरूपण विकृति होती है जो कि जिसे सियरिंग स्ट्रेन बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग ये तीन प्रकार के होते हैं, यहाँ से ये इसकी परिभाषा हो गई विकृति की, ठीक है, कि हमारा उसके आयतन, सॉरी उसके आकार में होने वाले परिवर्तन, भिन्नात्मक परिवर्तन को, इन दोनों के अनुपात को हम लोग क्या बोलते हैं, विकृत बोलते हैं। अब हमसे अगला कह रहा है कि प्रत्यास्था की सीमा क्या होती है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग इसके बाद प्रत्यास्था की सीमा। तो प्रत्यास्था क्या होती है हम जानते हैं, प्रत्यास्था को बोलते हैं इलास्टिसिटी, ठीक है, या इलास्टिक बिहेवियर समझ सकते हैं। ये एक प्रकार का गुण होता है सभी पदार्थों में, ठीक है। इलास्टिक गुण होता है कि अगर उसको हम खींचें और फिर छोड़ दें तो अपनी अवस्था में, प्रारंभिक अवस्था में आप वापस आ जाता है, ठीक है। तो जो वो वस्तुएं जिनको हम अगर उसमें विरूपक बल हटा लें तो अपनी प्रारंभिक अवस्था में वापस आ जाती हैं। जैसे आप रबर ले लीजिए, एग्ज़ाम्पल के तौर पे रबर ले लीजिए, रबर को आप खींचते हैं, ठीक है, तो बढ़ता है और जैसे छोड़ देते हैं अपनी अवस्था में वापस आ जाता है, ठीक है। तो ये गुण जो उसका होता है उसे इलास्टिक गुण या प्रत्यास्थ गुण कहते हैं उसको, ठीक है। तो बुरा विरूपक बल हटाने के बाद अगर वो अपने अपने वस्तु की अपने प्रारंभिक लंबाई में वापस आ जाता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रत्यास्थ गुण बोलते हैं। अब अगर हम प्रतिबल बढ़ाते जाएँ, ठीक है, बढ़ाते जाएँ बढ़ाते जाएँ, मान लो ये ऐसे इतना बढ़ाया, फिर इतना बढ़ाया, बढ़ाते जाएँ बढ़ाते जाएँ, ऐसे बढ़ाते गए, एक सीमा आएगी, ये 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 पॉइंट जो है एक ऐसी सीमा आएगी कि इसके बाद अगर हम बल बढ़ाएँ तो ये अपनी प्रारंभिक स्थिति में फिर वापस नहीं आता, अपने प्रारंभिक अवस्था में वापस नहीं लौट पाता। तो क्या होता है, इसका प्रत्यास्थ गुण जो है यहाँ पे नष्ट हो जाता है, मतलब खत्म हो जाता है और लंबाई जो है उतनी बढ़ी रह जाती है, मतलब वो फिर वो अपनी अवस्था में नहीं आता। मतलब इतनी बड़ी अगर रबड़ था हमारा, अब इतना खींच दिया कि इतना बड़ा हो गया, अब आप बल हटा लेंगे तो फिर से वो अपनी अवस्था में वापस नहीं आएगा, इतना बड़ा ही रह जाएगा। तो इस सीमा को, जिस सीमा तक ये हमारा जो है अपनी अवस्था में आ जाता है, जिसके बाद वो अपनी प्रारंभिक अवस्था में वापस नहीं आता, इस सीमा को ही हम प्रत्यास्था की सीमा कहते हैं, ठीक है। कि वह सीमा जिसके बाद जो है कोई भी पदार्थ जो है उसका प्रत्यास्था का गुण नष्ट हो जाता है या अपनी प्रारंभिक अवस्था में वापस नहीं आता, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रत्यास्था की सीमा बोल दिया जाता है, ठीक है। तो ये आपका पॉइंट जो हो गया यहाँ तक ये हमारा प्रत्यास्था की सीमा होती है, और इसी पॉइंट तक, ये पॉइंट तक ही जहाँ तक हमारा प्रत्यास्था की सीमा वैलिड है, यानी हम लोग होती है प्रत्यास्था की सीमा, वहीं तक हमारा हुक का नियम भी वैलिड है। तो अगला हमसे यही पूछा गया है कि हुक का नियम क्या होता है, ठीक है। हुक एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने बताया था कि कोई पदार्थ का, ठीक है, किसी पदार्थ में जो है लघु विकृतियों की सीमा के भीतर, ठीक है, लघु विकृति मतलब कि हम अगर बहुत थोड़ा सा परिवर्तन हो उसके डायमेंशन में, ठीक है, उसके आकार में थोड़ा सा परिवर्तन हो तो हमारा उसको लघु विकृति बोलते हैं, ठीक है। विकृति जो हमारी इधर है, हमारे जानते हैं कि हमारा आयतन में, लंबाई में परिवर्तन बटा हमारे प्रारंभिक लंबाई या आयतन में परिवर्तन बटा प्रारंभिक आयतन, ये सब होता है। तो अगर लघु विकृति की सीमा के भीतर किसी पदार्थ पर हमारा बल कार्यरत होता है तो उसकी वजह से जो प्रतिबल उत्पन्न होता है, वो जो हमारा प्रतिबल होता है, प्रतिबल जो है उस पर जो विकृत होती है कि उसके अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है, विकृत के। लेकिन ये हमारे हमेशा कभी वैलिड होता है, इस सीमा के अंदर ही वैलिड होता है, क्योंकि इसके बाहर जो है प्रारंभिक अवस्था में वापस नहीं आता। तो विकृति आपकी क्या होगी, हमारी हमेशा बढ़ी की बढ़ी रह जाएगी। प्रतिबल इसको लगाने के बाद तो केवल, क्योंकि यहाँ पे देखिए अनुक्रमानुपाती है, देख रहे हैं सिग्मा जो है एप्सिलॉन के अनुक्रमानुपाती है, क्योंकि एक सरल रेखा टाइप की ओ से ए तक एक सरल रेखा बन गई है। तो यहाँ से हुक ने बताया था कि ये जब इसी ओ से ए तक ही हमारा क्या होता है, प्रतिबल जो है विकृत के अनुक्रमानुपाती होते हमारा प्रत्यास्था गुणांक आया था, जो कि ये आया था कि प्रतिबल बराबर क्या हो जाएगा, सिग्मा बराबर एक हमारा आयतन एक गुणांक आता है जो है उसे बोलते हैं ई, ई या वाई से बोलते हैं इंटू एप्सिलॉन, ठीक है। तो ये हमारा प्रत्यास्था गुणांक बोलते हैं इसे, वाई या ई लिख सकते हैं, ये बराबर हो जाएगा वाई बराबर प्रतिबल बटा विकृति आ जाता है, ठीक है। वाई एक गुणांक होता है हमारा, प्रत्यास्था गुणांक जिसे बोलते हैं, ये वाई लिख सकते हैं, ई लिख सकते हैं। इसी के आधार पर हमारा यंग प्रत्यास्था गुणांक, आयतनात्मक प्रत्यास्था गुणांक और हमारा तीसरा आया था कौन, दृढ़ता गुणांक, इन तीनों की परिभाषा इसी हिसाब से फिर दी गई है, ठीक है। तो यहाँ से ये हमारा ये हुक का नियम हुआ कि प्रतिबल जो है प्रत्यास्था सीमा के अंदर प्रतिबल जो है विकृत के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।